om shanti. आज 16 march 2022 हम सुन रहे हैं प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे तुम ब्राह्मण हो यज्ञ रक्षक, यह यज्ञ ही तुम्हें मन इच्छित फल देने वाला है। ये दोनों तरफ का बात बाबा हमें बहुत गंभीर रीति से समझाते हैं। हम यज्ञ रक्षक हैं, यज्ञ हमें मन इच्छित फल देने वाला है। प्रश्न है, किन दो बातों के आधार से एक जन्म के लिए सब दुखों से छूट सकता है? ये इम्पोर्टेंट दो कौन सा बात है? बाबा हमें समझाते हैं, ये प्यार का शिक्षा हमें स्वीकार करना चाहिए। उत्तर, प्यार से यज्ञों की सेवा करो, नंबर वन। दूसरा, और बाप को याद करो। ये दोनों बात बाबा हमें बहुत इंपॉर्टेंट रीति से समझाते हैं। तो एक जन्म कभी दुखी नहीं होंगे, गारंटी देते, दुख के आंसू नहीं बहाएंगे। तुम बच्चों को बाप की श्रीमत है, बच्चे बाप के सिवाय कोई भी मित्र संबंधी दोस्त आदि को याद ना करो। बंधन मुक्त बन, प्यार से यज्ञों की संभाल करो तो मन इच्छित फल मिलेगा। तो ये बाबा समझाते हैं, ये कर्म करते जाओ तो फल ऑटोमेटिक तुम्हें प्राप्त हो ही जाएगा। आज का गीत सुंदर है, बचपन के दिन भुला ना देना, आज खुशी काल रुला ना देना। ओम शांति। मीठे मीठे बच्चों ने गीत तो सुना और इसका अर्थ भी समझा ना कि यह हमारा ईश्वरीय जन्म है। वर्तमान समय इस जन्म में हम जिसे मम्मा बाबा कहते हैं, उनकी मत पर चलने से ही हम विश्व के मालिक बनेंगे जरूर, क्योंकि वो है नई विश्व का रचयिता परमपिता परमात्मा। हमें ये मुफ्त में इतना सारी लॉटरी हमें प्राप्त कराते हैं, हम भी ये दुनिया का मालिक बन जाता है। ये निश्चय से ही तुम यहाँ बैठे हो ना, और विश्व के मालिक बनने का वर्षा ले भी रहे हो। बाबा कहते कितना गुप्त रीति से, कितना निश्चय से हम यहाँ बैठे हैं, गुप्त रीति से हम विश्व का मालिक बनने का वर्षा ले रहे हैं। तो यह हमारा खुशी का तो बहुत बहुत पारा चढ़ना चाहिए। ये जो पुरानी विश्व है ना, तो वो तो विनाश होने वाले हैं। बाबा समझाते हैं, जिसको लेकर के हम आज दुनिया में, जिस दुनिया में हम रहते हैं, यह दुनिया थोड़ा दिन बाद में ही तो मिट्टी में मिल जाने वाला है। इसमें कोई सुख नहीं है ना बच्चे। जब विषय सागर में गोते खा रहे हो तो इसमें सुख ही क्या है। तो विषय को देखो तो इसमें एक लेटर हटा देना से, तो ये लास्ट लेटर हटा देना से ये तो विष हो जाता है। आज दुनिया वाले समझते नहीं, विषय ही विष है। रावण की जंजीर में दुखी होकर सबको मरना है, ये भी नतीजा बाबा ने बता दिया। तो अब बाप बच्चों को वर्षा देने आए हैं ना, तो ये वर्षा हमें लेना चाहिए ना। बच्चे जानते हैं हम जिनके बने हैं उनसे वर्षा हमें जरूर पाना है। वो हमको राजयोग सिखलाते हैं। ईश्वर परमपिता परमात्मा जैसे बैरिस्टर कहेंगे हम बैरिस्टर बनाएंगे, ऐसे परमपिता कहते हैं ये राजयोग से तुम राजाओं का राजा बनोगे, विश्व का मालिक बनोगे। बाबा कहते बच्चे तुमको स्वर्ग का डबल सीट ताज बनाऊंगा, बना करके ही छोड़ूंगा। ये तुम्हारा जन्म सिद्ध अधिकार है। श्री लक्ष्मी नारायण अथवा उसकी डिनास्टी का वर्षा देने में आया हो, उसके लिए तुम राजयोग सीख रहे हो। ये क्लियर बात बाबा समझाते हैं, ये बात भूलो मत। माया तुम्हें भुलाएगी, माया तुम्हें भुलाएगी, परमपिता परमात्मा से तुम्हें बेमुख करेगा। तो ये सावधानी बाबा पहले से हमको देते हैं और हमें भी इतना जोश हमें अंदर में भरना चाहिए। तो कैसे भी करके तो माया का रूपों को हमें समझना चाहिए, माया को हमें भगाना चाहिए। उनका धंधा ही तो ये है। तो हमें माया रावण बाबा से विमुख कराने का ये धंधा यह है। तो जब से उसका राज्य शुरू हुआ तो ये तो राम से विमुख कराते ही आए। पूजा करो, भक्ति करो, यज्ञ करो, जप करो, तप करो, अब कोई काम का नहीं रहे ना। हम हमें कंगाल बना दिया, हमें तो बहुत ही हमें सत्यानाशा कर दिया। सकल भल मनुष्य का है अभी हमारा सबका, परंतु सिरत बिल्कुल बंदर जैसा बन गया है। अब तुम्हारी सूरत मनुष्य की है, सिरत देवताओं की बना रहा है परमपिता परमात्मा। अंतर तो बाबा समझाते हैं, देखो रावण तुम्हें क्या बनाया और थोड़े दिन में मैं तुम्हें क्या बनाता हूँ। इसीलिए बाबा कहते हैं बच्चे बचपन का दिन भूल ना जाओ, आज हंसी कल रुला ना देना। तो ये जो शूद्र से ब्राह्मण बाबा ने बनाया है, ये मीठा ज्ञान दिया है, तो ये मीठा ज्ञान का प्रैक्टिस हमें तो ये तो जिंदगी भर हमें तो ये पालन करना चाहिए। ये ऐसा नहीं आज हमें तो ये ज्ञान बचपन का दिन याद रखते हैं, कल भूल जाते हैं, तो दुख तो हमारा पीछा करेगा ही करेगा। इसमें तकलीफ कोई भी बाबा नहीं देते हैं। इसमें तो बाबा कहते हैं तुम्हारा तो अभी सुख का दिन आ रहा है, इसमें तकलीफ का कोई बात नहीं। बाबा का सामने बैठे हो, एक परिवार में बैठे हो, यह तो तुम्हारा सौभाग्य। जो निर्बंधन है ये भी बाबा समझाते हैं, जिसका कोई बंधन नहीं उनको तो ओहो सौभाग्य परमपिता परमात्मा मिला है। तो तुम्हें भी निर्बंध, तुम भी निर्बंधन हो गए हो, तो अभी विश्व कल्याण का कार्य में तुम लग जाओ। तो वो लौकिक माता पिता तो है विकार में डलने वाले, विकार में डालने वाले खुद ही विकार में डाला तो उनको माता पिता उनको डाला तो वो चाहते हैं मेरा बच्चा भी तो ये विकार में जाए, तो इसके लिए वो व्यवस्थापना भी करते हैं, विकार में डालने वाले हैं। और ये जो परमपिता परमात्मा माता पिता है वो तो स्वर्ग में ले जाने वाला है। देखो रात दिन का फर्क है ना। तो ये लौकिक पिता माता का चिंता और पारलौकिक माता पिता का चिंता। ज्ञान तो स्नान करा रहा है इस समय, रोज हमें ये मुरली सुनाते हैं, रोज हमें ज्ञान सुनाते हैं। ये परमपिता परमात्मा का ये अविनाशी ज्ञान रत्न हमारे ऊपर अभी वर्षित हो रहा है। आराम से हम बैठे हैं ना, हमारा तो कोई तकलीफ नहीं है। हाँ, शरीर से भी काम लेना है, ऐसा कहते बाबा हमारा तो कोई तो संन्यास नहीं है, हम तो कर्म संन्यास नहीं है, हमें तो कर्म में रहना है, शरीर से हमें काम लेना है, बेहद के बाप से हमें वर्षा मिल रहा है, और कोई की याद तो और कोई की याद नहीं सताती है। बाबा कहते ये है हमारा जो प्रैक्टिस करना है, जो किसी का याद हमें सताना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं कोई हमारा प्रिय दोस्त हो, कोई हमारा मित्र संबंधी हो, उनको देखे बिना, उनको तो चिंता करे बिना हम जी नहीं सकते। ऐसा तो इसे बीता हुआ जीवन को हमें कैंसिल कराना चाहिए। जब बाबा हमें तो ये नया जीवन उपहार दिया है, अगर कोई बंधन है तो फिर याद सताती है, इसीलिए बंधन को तोड़ो, बंधन को भूलो, ये तुम नया दुनिया का बंधन में जा रहे हो। ये बहुत सूक्ष्म बंधन है, सुंदर बंधन है। पहले तो, तो था माया का बंधन। कोई संबंधी याद आया, मित्रों दोस्त याद आया, बायोस्कोप याद आया, इसको कहते हैं। तो तुमको तो बाप कहते हैं, और कोई को याद नहीं करो। तो फालतू क्यों याद करते हो ये छोटी छोटी बातों को? तो यज्ञों की सेवा करो और बाप को याद करो, तो एक और जन्म तुम कभी दुख नहीं पाएंगे। ये बाबा गारंटी देते हैं। बाबा हमें बहुत तो ये आथत देते हैं, बच्चे दुखी होकर तुम नहीं मरोगे, पश्चाताप तुम्हारा नहीं होगा, दुख के आंसू तुम्हारा नहीं बहेगी। तो ये सुंदर बात बाबा हमें समझाते हैं। तो ऐसे बेहद के माँ बाप को कभी छोड़ना नहीं चाहिए, यज्ञों की सेवा करनी चाहिए। बाबा जो डायरेक्शन देते हैं, डायरेक्शन को हमें अमल में लाना चाहिए। तो एक्टिव तो खुद को भी रखना चाहिए, दूसरों को भी हमें एक्टिव करना चाहिए। तो तुम हो यज्ञों के रक्षक। बाबा समझाते हैं, ब्राह्मण को ही यज्ञ रक्षक कहा जाता। इस समय हमारा ड्यूटी ही क्या है? यज्ञों को, ये अविनाशी अश्वमेध रुद्र गीता ज्ञान यज्ञों को हमें रक्षा करना है चारों ओर से। यज्ञों की हर प्रकार की सेवा करनी है, सुबह से लेकर रात तक यज्ञों में बहुत सारी सेवा रहती है। तो ये तो छोटा से लेकर के बड़ा सेवा हमें प्रेम से करना चाहिए। यज्ञ सेवा है परमपिता परमात्मा का, ये तो रूहानी सेवा है। स्वर्ग की राजाई बाबा देते हैं, ये सेवा का ऊपर हमारा भाग्य मिलता है। तो ऐसे यज्ञों की कितना संभाल करनी चाहिए ना, कितना शांति तो रहनी चाहिए, ज़्यादा तिक तिक नहीं करना चाहिए।
जो कोई भी आवे तो समझे यह तो सुख शांति लगा ही रहता है, ये तो सुख शांति परे ही रहता है। तो ये तो आकर के उनको अनुभव होना चाहिए, ये सुख शांति का भवन है, सुख शांति का कुंड है, सुख शांति का खजाना है। यहाँ कुछ भी आवाज़ करना बिल्कुल पसंद नहीं आता। बाबा ये भी समझाते हैं जबान को हमें संभालना चाहिए, जबान को अच्छा रीति हमें इस्तेमाल करना चाहिए। रावण के राज्यों से छुट करके आए हैं ना, तो अभी हम राम राज्य में जाते हैं। जो बंधन मुक्त है उनके लिए तो ओहो सौभाग्य। बाबा बार बार समझाते हैं बंधन मुक्त जो है तो वो तो और कोई नहीं, एक बाबा और मैं, और मेरा और कोई नहीं है, एक बाबा दूसरा ना कोई। लाखपति करोड़पति से भी तो वो महान सौभाग्यशाली है जो बेहद के बाप से वर्षा लेते हैं। लाखपति करोड़पति ये अपना शरीर के साथ ही ये धन संपत्ति लगा रहता है, शरीर छूट जाए तो धन संपत्ति भी तो ये मिट्टी में मिल जाएगा। तो बाबा कहते तुम्हारा तो ये अविनाशी संपत्ति बन रहा है, परमपिता paramatma से तुम्हारा ये संपत्ति अविनाशी खजाना मिल रहा है। जिसका बंधन टूट गया, मानो मानो कोई तो मित्र संबंधी था, कोई पति का पत्नी था, तो कोई पत्नी का पति था, वो तो मानो गुजर गया। तो बाबा कहते ये भी तुम्हारे लिए बहुत अच्छी बात है, सौभाग्य है, क्योंकि तो ये अभी चिंता नहीं करना चाहिए। एक बाबा को ही हमें अपना तो पत्नी हो तो पति बनाना चाहिए, पति हो तो पत्नी बनाना चाहिए। जो बंधन मुक्त बन बाबा से वर्षा लेते हैं उनकी कितनी तकदीर खुल जाती है, खुल जाती है। बाहर तो देखो रौरव नरक है जिसमें दुख के बगैर कोई सुख है ही नहीं। अब बाप कहते हैं और सब चिंताओं को छोड़ जगहों की सर्विस प्यार से करो। ये तुम्हारा बहुत बड़ा ड्यूटी मिला हुआ है, लॉटरी मिलने वाला है, सतयुग में तुम जाने वाले हो। धारणा करो, धारणा करो और धारणा कराओ। पहले पहले अपना जीवन हीरे जैसा बनाना है, तो वो बनेगा केवल ये श्रीमत के द्वारा। श्रीमत को मानो, श्रीमत को तो अपनाओ, तो ये श्रीमत तुम्हें बहुत बहुत तुम्हें तो बरकत कराएगा। तो ये बाबा हमें बहुत सुंदर बात समझाते हैं। यह तो, तो सब बच्चे बंधन से बंधन से छूटे हुए हैं। बाबा कहते हैं जो ईश्वर का ज्ञान जिसको मिला हुआ है वो तो वास्तव में बंधन से छूटे हुए हैं, तो वो तो ये जीवन का असलियत को पता लग गया है, तो उसको तो झमेला में नहीं जाना चाहिए, तो कोई झमेला में फंसना नहीं चाहिए। अपना स्वभाव भी बहुत अच्छा रखना है, सतोप्रधान बनाना है। ये भी तो पहले जैसा रावण जो हमें जो उल्टा सिखाया है तो वो सीख को हमें भूल जाना चाहिए, वो मैलापन को हमें साफ करना चाहिए, सतोप्रधान बनना है। नहीं तो सतोप्रधान राज्य में ऊंच पद हम कैसे पाएंगे? ये तो संभव नहीं। डिग्री अच्छा मिलने के लिए, प्राप्त करने के लिए तो हमें अच्छा रीति पढ़ना चाहिए, अपने आचरण को बदलना चाहिए, अपने जुबान को बदलना चाहिए, स्वभाव को भी बदलना चाहिए, यज्ञों से जो कुछ भी मिले स्वीकार करना चाहिए। और बाबा भी देखो, ब्रह्मा बाबा अनुभवी है ना, बल कितना भी बड़ा जौहरी था ब्रह्मा बाबा, कहा आश्रम में जाएंगे तो आश्रम के नियम पर पूरा चलेंगे ना। तो कहा भी आश्रम में जाओ तो वह जैसे आपको तो मिट्टी में बिठाएगा, मिट्टी में बिठना होगा। तो ये आपको साधारण थाली में खाना परोस तो परोसा है तो आपको स्वीकारना होगा। तो वह ऐसे नहीं मांगा जाता कि हमको फलाना चीज़ दो, ऐसे व्यवस्था करके दो। तो बड़ा रॉयल्टी से भोजन सबको मिलता है तो वही खाया जाता है। बाबा कहते हैं तो इस ईश्वरीय आश्रम में बड़ी शांति चाहिए। तो ब्रह्मा बाबा कितना ठाट बाट था, जौहरी था, तो जब यज्ञों में आया तो ब्रह्मा बाबा सभी का साथ साधारण बन गया। ये था हमारा ब्रह्मा बाबा। तो इसीलिए बाबा कहते हैं जो पिया के साथ है उनके लिए ज्ञान बरसात है। इस समय जो पिया मना शिव बाबा, शिव बाबा का साथ तो हमारा वार्तालाप रहे, शिव बाबा का साथ हमारा, शिव बाबा हमारा साथी बने, तो सब कुछ शिव बाबा का साथ हमारा ये सब कुछ मिला जुला करके रहे तो बाबा तो हमें सब कुछ से रक्षा करेगा, ज्ञान बरसात हमके करते रहेंगे। तो सभी दोनों बाप दादा बेटे हैं ना, बाबा भी है दादा भी है, बाप दादा तो कंबाइंड है, सम्मुख बैठ सुनते हैं। अगर अभी सर्विस लायक ना बने तो फिर कल्प कल्पांतर तो पद भ्रष्ट हो जाएंगे। ये भी बाबा ने रिजल्ट बता दिया। इस समय अगर हम गफलत करते हैं तो बाबा का ये पढ़ाई को हम पढ़ते नहीं हैं तो कल्प कल्पांतर हमारा ये नुकसान होता जाएगा। अंधों की लाठी बनना चाहिए। तो ये महामंत्र सबको देना चाहिए। इस समय भगवान का जो भगवान आया है खुद को आत्मा समझना चाहिए, आत्मा समझ करके परमपिता paramatma को याद करना चाहिए। बाबा कहते ये महामंत्र है, ये मनमना भव है, यही संजीवनी बूटी है जो सारा जीवन हमें बिता दिया तो ये ज्ञान का हमें कोई एहसास नहीं मिला। अभी ये दो दिन से हमें इतना तो ये ज्ञान का सार मिला हुआ है। कोई कोई को तो बिल्कुल ही माया बेहोश करा देती है। तो इस युद्धों के मैदान में तो कहा जाता है बाप और वर्ष को याद करो। बाबा कहते ये कौन सा युद्ध है? मानव युद्ध है। मन कहता है ये करो जो वास्तव में करना नहीं चाहिए, मन हमें उल्टा राय देगा। तो ये मानव युद्ध में मैदान में तो एक अपने को बचाने के लिए बाबा को याद करो और स्वर्ग दुनिया का वर्षा हमें क्या मिलने वाला है तो उसको याद करो। तो यह है वास्तव में संजीवनी बूटी, अपने को रक्षा करने के लिए। पॉजिटिव सोचो, पॉजिटिव बोलो, पॉजिटिव देखो। हनुमान तो तुम, तुम भी हो ना, वो शास्त्र में दिखाया ना, रामायण में दिखाया, तो हनुमान संजीवनी बूटी लेकर के आया, तो ये लक्ष्मण का ये जो शक्तिशाली हुआ, तो नंबर बार महावीर तुम बनते हो। सभी तो एक समान नहीं बनते हो, जो ज्ञान का पूरा धारणा करते हो तो वो ही ये हनुमान बनते हैं।
बहुत है जो बेहोश हो पड़ते हैं, उनको होश में लाना है तो कुछ नया जीवन बना देना है। बाबा कहते हैं तुम खुद अपना जीवन बना करके दूसरों को भी जीवन बनाओ। देह में भी मोह नहीं रखना है, मोह रखना चाहिए बाप और अविनाशी ज्ञान रत्नों में। जितना धारणा होगी उतना औरों को भी कराएंगे। बाबा कहते बच्चे हमको ज्ञानी तो आत्मा ज़्यादा प्रिय लगता है। बाबा तो ऐसे सबको तो प्यार करता है, लेकिन ज्ञानी तो आत्मा को ज़्यादा बाबा प्यारा लगता है। प्रदर्शनी की सर्विस के लिए बाबा ज्ञानी बच्चों की ही ढूंढते रहते हैं। तो बाबा कोने कोने से सबको तो इकट्ठा करके कहाँ दूर दूर भेज देता है, जाओ फलाना जगह पर जा करके सर्विस करके आओ। तो समझाना बड़ा सहज, तो समझाना बड़ा सहज रीति से होना चाहिए। इसीलिए तो ये सेवादारी बच्चों को बहुत मांग रहता है। बड़े बड़े आदमी सुन करके खुश हो जाता है, ये तो कितना सुंदर ज्ञान सुनाते हैं। तो समझते हैं जीवन इस संस्था तो इस संस्था द्वारा बन सकती है, वो तय कर लेता है। इतना दिन तो हम तो, तो अंधकार में पड़े थे, अभी तो हमारा तो लाइट मिल गया, आलो मिल गया, तो सोजरा मिल गया। परंतु ये भी कोर्टों में कोई ही समझते हैं, बहुत आता है, बहुत चले भी जाता है, लेकिन कोर्टों में कोई कोई में भी कोई अटक जाता है। यह है बेहद का संन्यास। जो कुछ इस पुराना दुनिया में देखते हो तो यह सब खत्म हो जाएंगे। अभी तो बाप से वर्षा लेना है, वापिस जाना है घर, फिर से हम सूर्यवंशी कुल में तो कुल में जाकर के राज्य लेंगे, तो सतयुग में आएंगे। राज्य किया था, फिर माया ने छीन लिया। बाबा समझाते हैं कितनी सहज बात है देखो। तो ये तो बाबा समझाते, देखो तुम सतयुग में जाओगे तो ये धीरे धीरे तुम द्वापर युग में आओगे तो माया तुम्हें कैप्चर कर लेगा। मीठे मीठे बाप को याद करना है, दिल बाप के पास लगी हुई होना चाहिए। बाकी कर्म इंद्रियों से कर्म तो करना ही है, श्रीमत पर चलना है। लाडले मीठे मीठे बच्चे बाप कहते हैं मुख से सदैव ज्ञान रत्न ही निकालना चाहिए, पत्थर नहीं निकालना चाहिए। पत्थर किसी को पसंद नहीं, तो कोई भी संसार समाचार बातें नहीं निकालो। बाबा कहते साधारणतः बात नहीं निकालो, बाबा जो हमें सुनाते हैं, बाबा जो सिखाते हैं, ये सभी का साथ चर्चा करो, तो ये खुद का भी उन्नति होगा, जो सुनेंगे उसको भी उन्नति होगा। नहीं तो मुँह कुर्बा हो जाएंगे, क्योंकि सबका संसार का अनुभव है ना। एक दो को रत्न देते रहो, तुम्हारे पास तो रत्नों की झोली है, बाबा भर दिया है। विनाशी धन दान करते हैं, भारत को महादानी कहा जाता है। इस समय बाप बच्चों को दान करते हैं, बच्चे बाप को दान, बच्चे बाप को दान करते हैं। तो बाबा शरीर सहित सब कुछ आपका है, ये दान है। तो ये जो भी है तन मन धन सब कुछ आपका है बाबा, सरेंडर, मैं सरेंडर हो जाता हूँ। बाबा फिर कहते हैं बच्चे विश्व की बादशाही तुम्हारा सिर पर आएगा, तुम्हारा भाग्य में आएगा, तुम्हारा झोली में आएगा, चिंता मत करो। इस पुराना दुनिया का सब कुछ खत्म होना है, क्यों ना हम बाबा से सौदा कर ले। ये हमारा दिल से आना चाहिए। ये बाबा कहते हैं ये हमारा जो धारणा है तो दिल से हमारा आना चाहिए। बाबा ये सब कुछ आपका है, जो भी तन मन धन भविष्य में हमको राजा ही दे देना। ये भी बाबा से सौदा हम कर लेते हैं। हम यही चाहते हैं तो कोई और चीज़ को हमको दरकार नहीं। हम समझ लिया, जान लिया, ये दुनिया ख़त्म होने वाली है, हमको तो भविष्य राजा ही चाहिए। बाबा जो कुछ भी हमारा पास है वो आप ले लो, आप ये यज्ञों में काम लगा दो। यह है सयानो समझे बच्चे। ऐसे कोई ना समझे कि हम तन मन धन देते हैं तो हम कोई हम कोई भूखे मर जाएंगे। तो बाबा कहते हैं ऐसा चिंता मत करो, नहीं, ये शिव बाबा का भंडारा है जिससे सबका शरीर निर्वाह होता रहता है और होता रहेगा। द्रौपदी बाबा एग्जाम्पल देते हैं द्रौपदी का मिसाल। तो अब प्रैक्टिकल में पाठ चल रहा है ना, तो द्रौपदी ने क्या दिया, तो चीर को काट करके तो ये भगवान का अंगुली बांध करके दिया, अर्थात भक्ति में कहते हैं कृष्ण का अंगुली बांध दिया। तो कृष्ण भी वचन दिया, जो बहन आज तुम्हें तुम्हें सो जो हमें मिल रहा है, मैं तुम्हें ये ऋण तो ये पाई पाई करके चुकाऊंगा। शिव बाबा का भंडारा ये वास्तव में अभी का बात है। जो जो सयानो समझो बच्चे, तो ये तन मन धन बाबा का यज्ञ में डालते हैं, बाबा भी वचन देता है। तो ये शिव बाबा का भंडारा सदैव भरपूर है, तुम्हारा तो कोई कपड़े का कोई तो अभाव नहीं होगा, तो खाने का कोई अभाव नहीं होगा। तो अंतिम समय तुम्हें कोई को मिले ना मिले, तुमको तो जरूर मिलने वाला है, क्योंकि तुम्हें जरूरत का समय तो यज्ञों को तुम्हें तो चलाया है। तो ये भी एक परीक्षा है थी, द्रौपदी के लिए परीक्षा थी। तो जिनको डर लगा सब चले गए, सब चले गए, कोई हमारे सहायता नहीं किया। बाकी साथ देने वाले तो बाकी साथ देने वाले चले गए। द्रौपदी भी चिंता चिंता में पड़ गई। लेकिन तो अंतिम समय में आकर के भगवान उनको सब कुछ दे दिया, मान भी दिया, इज्जत भी दिया, सब कुछ दिया। तो इसीलिए बाबा कहते हैं बच्चे भूख मरने की कोई बात नहीं। तो ये द्रौपदी का तो माफिक तुम भी अपने को समर्पण कर दो। जब द्रौपदी ने दो हाथ ऊपर उठा करके भगवान को कहा, भगवान आप ही सब कुछ हो, तो भगवान आकर के उनको लाज रखी, उनको रक्षा किया, उनको वस्त्र हरण से बचा लिया। तो अब तो बच्चों के लिए महल बंद रहे हैं। बाबा कहते देखो ना, तो तो अच्छा रहना है तो मेहनत कर अपना ऊंच पद बनाना है। यह कल्प कल्प की बाजी है। इस बारी इम्तिहान में फेल हुए तो कल्प कल्प अंतर होते रहेंगे, तो पास भी तो पास भी होना है जो मामा बाबा के तख्त पर बैठे। बाबा कहते पास भी हमें पास विद ऑनर होकर बनना है। ऑनर होकर के तो हमें मामा बाबा का गद्दी पर हमें बैठना है। जो मामा बाबा बैठा है हमें भी उस दिशा पर जाना चाहिए। एक और जन्म तो एक और जन्म तख्त पिछाड़ी तख्त हम बैठेंगे तो हमें कोई तो कोई पद का कोई कमी नहीं होगा। इस समय अब हम धारणा युक्त होकर चलेंगे तो एक बाप के सिवाय और कोई को याद नहीं करना चाहिए। मुरली लिखना बहुत अच्छी सर्विस है, सभी खुश होंगे, आशीर्वाद करेंगे। पहले समय तो मुरली लिख करके भेजना होता था, तो बाबा अक्षर बहुत अच्छे हैं, तो नहीं तो, तो लिखते हैं अक्षर अच्छे नहीं हैं, तो बाबा हमको बानी काट कर भेज देते हैं। तो ऐसा भी पहले पहले जब हाथ का लिखत तो भेजता है तो कोई कोई मिसिंग हो जाता था, हमारे रत्नों की चोरी हो जाती है। बाबा बाबा हम तो अधिकारी है ना, जो आपके मुख से रत्न निकालते हैं वो हमारी पास एक्यूरेट आना चाहिए। तो ये बच्चों का मांग होता था। तो ये कहेंगे, ये कहेंगे भी वही जो अनन्य बच्चे हैं, जो चाहते हैं मुरली का एक अक्षर भी मिस ना हो। तो मुरली की सेवा बहुत अच्छी रीति करनी चाहिए। ये मुरली जो तो बाबा सुनाते हैं इसको एक्यूरेट सुनाना है और एक्यूरेट बच्चे सुन करके तो दिल को बहुत आराम देना चाहिए। तो बाबा कहते हैं तो ये मुरली सभी भाषाओं में सीखना चाहिए, सभी भाषा सीखना चाहिए, मराठी, गुजराती आदि आदि। जैसे बाबा रहम दिल हैं, बच्चों को भी रहम दिल बनना चाहिए, सभी भाषाओं में मुरली भेजना चाहिए। पुरुषार्थ कर जीवन बनाने के लिए मददगार बनना चाहिए। बाकी उस दुनिया का जीवन तो बिल्कुल ही फीका है। देखो ये कलयुगी दुनिया में रहा ही क्या है, तो एक दो को काटते रहते हैं, मारा मारी लड़ाई झगड़ा होता ही रहते हैं, कितने पतित बन गए ना। अब क्यों ना हम बाबा के श्रीमत पर चले। ये दिल से आना चाहिए, बाबा मैं आपका हूँ, आप जिस सर्विस में लगाना लगा चाहो तो लगा दो, तो फिर रेस्पॉन्सिबल बाबा होगा। तो इस्लाम में आने वालों को बाबा सब बंधनों से मुक्त कर देगा। बाबा कहते हैं जो बाबा का शरणागति हो जाता है, बाबा सबको बंधन से मुक्त कर देता है। बाकी इस दुनिया में तो गंध लगा पड़ा है बच्चे, ईश्वर सर्वव्यापी कह करके तो बेमुख कर दिया है। अगर सर्वव्यापी हैं, नज़दीक बैठे हैं, तो फिर है प्रभु कहो करके पुकार, पुकारने की क्या दरकार है। तो, तो इसलिए समझाओ तो गुई गुई करते हैं। अरे भगवान खुद कहते हैं मैंने तो कभी ऐसा नहीं कहा जो मैं सर्वव्यापी हूँ, तो तुम्हें कहाँ से मिला? वास्तव में ये तो शास्त्र से आया हुआ है। रावण तो हमें इतना बेमुख करा दिया है, यह तो भक्ति मार्ग वालों ने सिखा दिया है। हम भी खुद पढ़ते थे, ब्रह्मा बाबा कहते हैं हम भी खुद पढ़ते थे, परंतु उस समय ऐसे नहीं समझते थे कि यह कोई ग्लानि है। तो जब ज्ञान मिला तब हम समझ गया जो ये तो वास्तव में भगवान को ग्लानि करना समान है। भक्तों को कुछ भी मालूम नहीं पड़ता, क्यों तो ये भक्ति का नशा में चूर है। जो कुछ कहो वो सत्य मान लेते हैं, सत सत कहते हैं। बाबा कितनी अच्छी रीति समझाते हैं। फिर बाहर जाकर हंगामा करते हैं, ट्रेटर बन जाता है, निंदुक बन जाता है। तो फिर तो वहाँ चल करके क्या बनेंगे? बाबा कहते दास दासी नौकर चाकर। तो बाबा ने कह दिया पिछाड़ी का जब समय होगा उस समय तुमको पूरा पता पड़ेगा कौन क्या बनने वाले हैं। साक्षात्कार होगा तो साक्षात्कार करते रहेंगे तो बताते रहेंगे फलाने फलाने यह बनेंगे। तो उस समय का परिस्थिति क्या होगा? तो फिर उस समय सिर नीचे हो जाएगा, फिर वो खुशी नहीं रहेगी जो राजाई वालों को रहेगी। राजाई वालों को तो बहुत खुशी रहेगा, वो तो अपना रिजल्ट जान चुका है और तो कर्म भी किया बहुत एक्यूरेसी से और रिजल्ट भी उनको मिला बहुत फर्स्ट क्लास। तो दिल अंदर जैसी तो कांटा लगता रहेगा, तो ये क्या हुआ, परंतु टू लेट, बहुत पछताएंगे, होगा तो कुछ भी नहीं। बाबा कहते हमको तो हमको इतना समझाते थे, फिर भी हम यो कहते थे, तो अब अपना हाल देखो। बाबा उस समय क्या करेंगे? बाबा को तो कुछ तो हाथ में कुछ नहीं रहेगा, कल्पा कल्पांतर पछताएंगे। ये भी बाबा ने रिजल्ट बता दिया। सजनियों को नंबर बार ले जाएंगे ना, तो नंबर वन से लास्ट तक तो समझेंगे। तो हमारा जो होना चाहिए वो हुआ नहीं, तो पढ़ाई अच्छी नहीं पड़ी तो लास्ट में बैठे हैं। तो इम्तिहान के दिनों में मालूम पड़ जाता कि हम कितने मार्क्स में पास होंगे। तुम समझेंगे तो कि हम क्या पद पाएंगे। सर्विस नहीं करेंगे तो धूल मिलेगा। पढ़ाई और सर्विस पर ध्यान देना चाहिए बच्चे। तो मीठे ते मीठा बाबा के बच्चे हो तो बहुत मीठा बनना चाहिए। ये भी बाबा ने हमको सावधानी देते हैं। शिव बाबा कितना मीठा है ना, कितना प्यारा है ना, तो उस समय प्यारा बनो ना। हमको फिर से ऐसा बाबा बनाते हैं, बाबा इम्प्रेशन देता है कितनी बड़ी यूनिवर्सिटी है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, देह सहित सबसे मोह निकाल तो बाप और अविनाशी ज्ञान रत्नों से मोह रखना है। ज्ञान रत्नों दान करते रहना है, कोई अटक नहीं जाना है। नंबर दो, पढ़ाई और सर्विस पर पूरा ध्यान देना है। बाप समान मीठा बनना है। संसार समाचार ना सुनना है, ना दूसरों को सुना करके मोह करवा करना चाहिए। यह संसार तो विष है, विषय विष हो जाता है। वरदान, हद से न्यारे रहकर paramatma प्यार का अनुभव करने वाले रूहानियत की खुशबू से संपन्न भव। बाबा इतना स्पेशल आत्मा हमें बनाते बनाना चाहते हैं।
तो इसका अर्थ तो है जैसे गुलाब का पुष्प कांटे के बीच में रहते ही तो न्यारा और खुशबूदार रहता है, तो कांटों के कारण बिगड़ नहीं जाता। ऐसे रूहे गुलाब जो सर्वहदों से देहों से न्यारे हैं, किसी भी प्रभाव में नहीं आते, तो वे रूहानियत की खुशबू से संपन्न रहते हैं। ऐसे खुशबूदार आत्माएं बाप के व ब्राह्मण परिवार के प्यारे बन जाते। परमात्मा प्यार अखुट है ना, अटल है ना, इतना है जो सभी को प्राप्त कर सकता है, लेकिन तो उसे प्राप्त करने की विधि है न्यारा बनना। तो इसीलिए बाबा भी समझाते हैं आज का स्लोगन, अव्यक्त स्थिति का अनुभव करने के लिए, फरिश्ता बनने के लिए व्यक्त भाव और भावनाओं से परे रहो। तो ये अव्यक्त स्थिति में ऑटोमेटिक आ जाएगा। जो बाबा कहते हैं तो ब्राह्मण सो फरिश्ता सो देवता। तो आज का तो समान है, मैं खुशबूदार आत्मा हूँ। आज का अनमोल ज्ञान रत्न दादियों का डायरी से मिला हुआ है। यह ज्ञान रत्न ज्ञान बल बहुत बड़ा है। बाबा समझाते हैं ये ज्ञान एक बल है, ये बहुत बड़ा है। जो ज्ञान अंदर में भरा हुआ रहता है, बाहर हाथों से कोई तो भले कोई भी काम करे, लेकिन आंतरिक मनसा की शुद्ध वृत्ति से ही पद की प्राप्ति होती है। तो ये इस समय संगम पर हमें अनुभव होता है, आंतरिक वृत्ति से ही सब कुछ सहा करना चाहिए। आंतरिक वृत्ति जो है ना, तो वो ही सब कुछ है, वो कारीगर है। तो अगर आंतरिक वृत्ति से सब कुछ सहा नहीं किया और बाहर से कितना भी तो काम तो करता है, तो भी उन्हें पद की प्राप्ति नहीं होगी। फिर शाह करने में तो यह नहीं आना चाहिए कि मैंने सब कुछ शाह किया। बाबा कहते ये तो दिखावा का होगा, मैंने किया, यह कर्तापन अगर अंदर में रहता है तो उसने तो होने वाली प्राप्ति चली जाती है, फिर उनसे कोई फल नहीं निकालता, वो निष्फल हो जाता। इसलिए कर्तापन का अभाव तो होना चाहिए। यह आंतरिक वृत्ति रहनी चाहिए कि विराट फिल्म अनुसार तो सब कुछ होता है, मैं निमित्त होके पुरुषार्थ करता हूँ। इस आंतरिक मनसा की वृत्ति से ही पद की प्राप्ति होती है। अच्छा, ओम शांति।